Friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज के हम इस लेसन में और इस कोर्स में पढ़ रहे हैं रीजनिंग, ठीक है। और आज के लेसन में हम पढ़ने वाले हैं रीजनिंग का एक दूसरा टॉपिक जिसका कि नाम है कैलेंडर अर्थात पंचांग, ठीक है। अब दोस्तों, इसमें हमें जानना क्या है, तो कैलेंडर, कैलेंडर किससे संबंधित होता है? वर्षों से संबंधित होता है, ठीक है, वर्ष से संबंधित होता है अर्थात ईयर से संबंधित होता है। अब ईयर कितने प्रकार के होते हैं, तो ईयर दोस्तों हमारे होते हैं, एक होता है नॉर्मल ईयर अर्थात सामान्य वर्ष, दूसरा होता है अधिवर्ष अर्थात लीप ईयर, ठीक है। और एक और, सबसे पहले तो हम इन दोनों को देख लेते हैं, ठीक है। नॉर्मल ईयर क्या होता है? एक ऐसा वर्ष जिसमें कि दिनों की संख्या, दिनों की संख्या तीन सौ पैंसठ होती है, ये सामान्य वर्ष कहलाता है, ठीक है। और जैसे कि इसको हम कहें 2017, 2019, 1990, इस प्रकार से, ठीक है। और अधिवर्ष क्या होता है? ऐसा वर्ष जिसमें दिनों की संख्या तीन सौ छाछठ होती है, ठीक है, और जिनमें चार का पूर्णतः भाग चला जाता है, ठीक है। जैसे कि 2016, 2008, 2004, 1992 आदि, ठीक है। अब दोस्तों दूसरे टाइप से जो हमारा होता है वो होता है सेंचुरी ईयर, ठीक है। एक और टाइप होता है हमारा सेंचुरी ईयर में भी दो टाइप होते हैं, एक होता है हमारा नॉर्मल सेंचुरी ईयर अर्थात सामान्य शताब्दी वर्ष, ठीक है, और एक होता है लीप सेंचुरी ईयर अर्थात अधि शताब्दी वर्ष, ठीक है। अब नॉर्मल सेंचुरी ईयर क्या होता है? नॉर्मल सेंचुरी ईयर जो होता है उसमें सिंपल जो सौ, दो सौ, पाँच सौ, अट्ठारह सौ, तेईस सौ, इस टाइप के जो वर्ष होंगे ये हमारे नॉर्मल सेंचुरी ईयर कहलाएंगे, ठीक है। और लीप सेंचुरी ईयर क्या होता है? जैसे कि जिसमें कि चार सौ का, ठीक है, पूर्ण भाग चला जाए वो लीप सेंचुरी ईयर होता है, ठीक है। जैसे आठ सौ, दो हज़ार, ठीक है, सोलह सौ, और आने वाला लीप सेंचुरी ईयर क्या होगा? अभी ट्वेंटी ट्वेंटी चल रहा है तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड, ठीक है, ये हमारा लीप सेंचुरी ईयर होगा, ठीक है। अब दोस्तों हमसे अगर पूछा जाए कि आप अतिरिक्त दिन कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो दोस्तों अतिरिक्त दिन फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा डे फाइंड करने के लिए number of days divided by seven, और जो रिमाइंडर बचेगा वो हमारा अतिरिक्त दिन होगा, ठीक है। नंबर ऑफ डेज अर्थात मंथ में दिनों की संख्या बटे सात बराबर जो भी हमारा शेषफल या रिमाइंडर बचता है वही हमारा अतिरिक्त दिन होता है, ठीक है, एक्स्ट्रा डेज होता है, ठीक है। अब जैसे कि हमें दिया हुआ है कि जनवरी में कितने अतिरिक्त दिन होंगे, हमें ये फाइंड करना है, तो माह जनवरी में कुल दिन ये कितने होते हैं दोस्तों? ये होते हैं इकतीस, ठीक है, बटे सात, और यहाँ चार बार चला जाएगा, सात चौका अट्ठाईस। रिमाइंडर कितना बचा? रिमाइंडर हमारा बचा ज़ीरो थ्री, ओके। तो हमारे तीन ऑड डे, सॉरी ऑड कह रहा हूँ, अतिरिक्त दिन जनवरी में होंगे, ठीक है। उसी प्रकार अगर फरवरी में देखा जाए तो फरवरी में, या अगर फरवरी अट्ठाईस की है, ठीक है, अगर फरवरी अट्ठाईस की है तो उसमें ज़ीरो ऑड डे एक्स्ट्रा डेज होंगे। अगर उनतीस की है तो उसमें एक अतिरिक्त दिन होगा, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट बात पे। अगला है दोस्तों कि पंद्रह दिन में, ठीक है, पंद्रह दिन में कितने अतिरिक्त दिन होंगे, हमें ये निकाल के देना है, सॉरी पंद्रह साल में, ठीक है। अगर पंद्रह दिन में भी पूछे तो चलो पंद्रह दिन का ही निकाल लेते हैं। फिफ्टीन डिवाइडेड बाई सेवन मतलब कितने, एक अतिरिक्त दिन होंगे, ठीक है। अगला है हमारा कि हमसे पूछ रहा है कि पंद्रह साल में, ठीक है, पंद्रह साल में कितने अतिरिक्त दिवस होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ कैसे फाइंड आउट करेंगे? तो दोस्तों हम देखेंगे कि पंद्रह साल में कितने लीप ईयर होते हैं और कितने नॉर्मल ईयर, ठीक है। तो हम सबसे पहले पंद्रह में देंगे चार का भाग, कितने बार पूर्ण रूप से जाएगा, चार तिया बारह, यानी कि तीन। तो तीन हमारे क्या हो गए, लीप ईयर हो गए, ठीक है। और अगर तीन लीप ईयर हैं तो बारह हमारे क्या होंगे, नॉर्मल ईयर होंगे, ठीक है। चूँकि दोस्तों लीप ईयर में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, ठीक है, तो तीन सौ छियासठ बटा सात अर्थात इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या कितनी होगी, दो, ठीक है। और सामान्य एक वर्ष जो होता है उसमें तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं और तीन सौ पैंसठ दिन है तो इसमें अतिरिक्त दिनों की संख्या कितनी होगी, एक होगी, ठीक है। तो अब वापस आते हैं दोस्तों यहीं पे, हमसे कह रहा है कि पंद्रह वर्ष में कितने ऑड डे होंगे, सॉरी ऑड कह रहा हूँ, अतिरिक्त दिवस होंगे। तो ये होंगे दोस्तों तीन नौ अधिवर्ष हैं और बारह सामान्य वर्ष हैं। तो तीन अधिवर्ष में, एक अधिवर्ष में दो अतिरिक्त दिवस होते हैं, तो तीन अधिवर्ष में कितने अतिरिक्त दिवस होंगे, ये होंगे दोस्त छः, और यहाँ एक अर्थात ये बारह, और हम दोनों को जोड़ दें तो होता है बारह और छः अठारह, और पुनः इसमें सात का भाग देंगे तो सात दो चौदह, बचा कितना, चार, ठीक है। तो अतिरिक्त दिवस कितने होंगे पंद्रह वर्षों में, सात अतिरिक्त दिवस होंगे, ठीक है। अगली बात में आते हैं दोस्तों, अगला क्या है, ठीक है, अगला हम देखते हैं कि निन्यानवे वर्ष तक अगर हमें करना हो तो हम सौ से भाग देते हैं, ठीक है। अगर हमसे पूछा जाए कि निन्यानवे वर्ष में कितने लीप ईयर अर्थात अधिवर्ष होंगे, तो हम क्या करेंगे, हम निन्यानवे में चार का भाग दे देंगे, ठीक है, अर्थात चौबीस अधिवर्ष होंगे, ठीक है। उसी प्रकार अगर हमसे पूछा जाए कि सौ वर्ष में, सौ वर्ष में कितने लीप ईयर होंगे, तो हम सौ में चार का भाग दे देंगे, और चूंकि ये पच्चीस बार जाता है, परंतु सौ जो है अपने आप में एक सेंचुरी ईयर है, इसलिए हम सौ को काउंट नहीं करेंगे, तो माइनस वन यानी कि ये हो गए चौबीस। सौ का अगर पूछे कि सौ वर्ष में कितने लीप ईयर होते हैं, तो अगेन चौबीस ही होंगे, ठीक है। अब मैं दोस्तों आपको कुछ एक चार्ट बता देता हूँ, ठीक है, जो याद रखने योग्य है। आप इसके माध्यम से सवालों को आसानी से विद इन सेकंड सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये हमें दिन, ठीक है, अतिरिक्त दिन एक्स्ट्रा डे फाइंड आउट करना है, ठीक है। सबसे पहले तो लीप ईयर, फिर नॉर्मल ईयर, सौ वर्ष, दो सौ वर्ष, चार सौ वर्ष, ठीक है, इनमें देखेंगे। तो सबसे पहले हम लीप ईयर में देखें तो हमने देखा था कि तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, दो अतिरिक्त दिन बचते हैं, ठीक है। नॉर्मल यानी कि सामान्य वर्ष में कितना होता है, एक अतिरिक्त दिन बचता है, ठीक है। उसी प्रकार सौ वर्ष में कितने अतिरिक्त दिन बचेंगे, पाँच, ठीक है। अब कैसे, तो चौबीस तो हमारे लीप ईयर है, ओके, तो चौबीस दूनी अड़तालीस और बचे हुए जो भी हैं उनको छोड़ देंगे और उसमें सात का भाग दे देंगे, ठीक है। उसी प्रकार दो सौ में हमारे तीन वर्ष बचते हैं, ठीक है, और अगर हम चार सौ में पहुँचे तो वहाँ हम शून्य होते हैं, ठीक है, कोई भी अतिरिक्त दिन नहीं बचता है, ठीक है। क्यों नहीं बचता? क्योंकि ये एक स्वयं में लीप ईयर होता है, ठीक है। उसके साथ साथ, ठीक, उसके साथ साथ इसमें हम निन्यानवे वर्षों का काउंट करते हैं, ठीक है, तीन सौ निन्यानवे वर्षों का, ओके। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। अब दोस्तों हमसे एक सवाल पूछा है कि पाँच सौ वर्षों में, ठीक है, पाँच सौ वर्षों में कितने फरवरी उनतीस के होंगे, ठीक है। तो दोस्तों फरवरी उनतीस के होने का मतलब ये है कि हमसे लीप ईयर पूछा जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि जब भी चौथा वर्ष होता है और जैसे कि लीप ईयर जो भी होता है उसमें आप देखना फरवरी हमेशा ट्वेंटी नाइन का होता है, ठीक है। तो पाँच सौ वर्षों में लीप ईयर कितने होंगे, ठीक है। तो चार सौ वर्षों में कितने लीप ईयर होते हैं, चार सौ वर्षों में कितने लीप ईयर होते हैं, नाइन्टी सेवन, ठीक है, प्लस सौ वर्षों में और चौबीस हमारे लीप ईयर होंगे, ठीक है। सौ वर्ष में चौबीस लीप ईयर होते हैं, हमने ये देखा था। और संतानवे, सॉरी, चार सौ वर्षों में कितने होंगे, संतानवे होंगे, ठीक है। इस चीज़ को हम अभी डिस्कस करेंगे, ओके।
तो दोस्तों कितना हुआ ये टोटल 121, ठीक है। अर्थात 21 हमारे लीप ईयर होंगे और जो हमारे लीप ईयर होंगे वही हमारी फरवरी की संख्या होगी, ठीक है। अब हम इस बात पे आते हैं, ये संतानवे कैसे होंगे 400 वर्षों में, ठीक है। चूँकि दोस्त 24 जो लीप ईयर होते हैं वो 100 वर्षों में होते हैं, ठीक है, प्रत्येक 100 वर्ष में 24 होंगे, ठीक है। तो चार वर्षों में कितने हो जाएंगे, मतलब 400 वर्षों में चार गुना चौबीस अर्थात छियानवे, और चूँकि 400 जो है वो स्वयं में एक लीप ईयर भी है तो उसका एक जोड़ देंगे तो हमारे संतानवे अधिवर्ष रहेंगे, ठीक है। आते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब हम दोस्तों ये देखते हैं कि ऑड डे क्या हो, मतलब कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो ऑड डे और अतिरिक्त दिवस निकालने का तरीका एक ही होता है, ठीक है। जैसे कि हमसे पूछे कि 100 वर्ष में कितने ऑड डे होंगे, ठीक है, इसे कैसे निकालेंगे, तो 100 वर्षों में दोस्तों हमारे अधिवर्ष कितने होते हैं, 24 होते हैं, ठीक है, और इनमें अतिरिक्त दिवस होते हैं दो, अर्थात ये हो गया 48, ठीक है। उसके अलावा हमारे सामान्य वर्ष होते हैं इसमें छिहत्तर, और इसमें अधिक अधिक जो अतिरिक्त दिवस होते हैं वो होते हैं हमारे एक, ठीक है। तो सामान्य वर्ष में एक अतिरिक्त दिवस होते हैं तो छिहत्तर ये हो गया। तो टोटल हो गया दोस्तों 124। इस 124 में जब हम सात का भाग देते हैं तो ये हो जाता है हमारा कितने बार चला जाएगा, सात एकम सात, ओके, यहाँ बचा पाँच, सात सतैया उनचास, ठीक है। और चौवन में से जब हम उनचास को माइनस करेंगे तो यह जाएगा पाँच, ठीक है, अर्थात सौ वर्ष में पाँच ऑड डे होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों एक और चार्ट है, हम उसे भी याद रखेंगे, जो कि दोस्तों ये डायरेक्ट काम आने वाले हैं, ठीक है, सब आने वाले सवालों में ये सभी डायरेक्ट काम आएंगे, ओके। तो नंबर ऑफ ऑड डे, ठीक, ऑड डे, और यहाँ क्या हो गया ईयर, ठीक है। तो हम सीधा चलते हैं, ठीक है। हमने जाना कि सबसे पहले सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, ठीक है। तो दोस्तों हमने जाना कि सौ में जो अधिक जो वर्ष मतलब ऑड डे होते हैं वो होते हैं पाँच, ठीक है। दो सौ में होते हैं हमारे तीन, कुछ इसी तरीके से आप उसे भी निकाल के देख सकते हैं, ठीक है। तीन सौ में होते हैं हमारा एक, और जब हम चार सौ में आते हैं तो वहाँ हमारा होता है जीरो, ठीक है। अब दोस्तों इसकी कुछ और बातें हैं जो हम जान लेते हैं। हमारा सवाल है दोस्त कि अगर आज, अगर today is Monday then what is the day after sixty four days. कह रहा है कि अगर आज सोमवार है तो चौंसठ दिन बाद कौन सा दिवस होगा, ठीक है। अगर दोस्तों हमसे आफ्टर अर्थात बाद की बात करें तो हम धनात्मक चिन्ह का यूज़ करेंगे, ठीक है। और अगर बिफोर पूर्व की बात करें तो हम ऋणात्मक चिन्ह का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो कह रहा है कि आज सोमवार है, सोमवार है, ठीक है, तो चौंसठ दिन बाद कौन सा दिवस होगा? तो चौंसठ में सबसे पहले हम यहाँ से और अतिरिक्त दिवस निकाल लेंगे, तो यह जाएगा हमारा एक अतिरिक्त दिवस, ठीक है, क्योंकि नौ बार भाग चला जाएगा तिरसठ तक, एक अतिरिक्त दिवस, अर्थात सोमवार प्लस एक, यानी कि अगर आज सोमवार है तो चौंसठ दिन बाद कौन सा दिवस होगा? मंगलवार, ठीक है। देखो दोस्तों कितना आसान है। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक अलग टाइप का प्रश्न है दोस्त। प्रश्न है हमारा कि पाँच जनवरी 2003 को अगर बुधवार था, ठीक है, ये रियल में हो ना हो इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है, हम सिर्फ क्वेश्चन को लेकर चलेंगे। ओके, तो 10 जुलाई 2003 को कौन सा दिवस होगा, ठीक है। तो दोस्तों हमें सबसे पहली बात दिनों की संख्या किस महीने में कितनी होती है ये याद होना चाहिए, या फिर उस महीने में कितने अतिरिक्त दिवस होते हैं ये याद होना चाहिए, ठीक है। तो ठीक है, जनवरी में होते हैं हमारे इकतीस दिन, और इकतीस दिन में अगर हम पाँच दिन ये एक्स्ट्रा चल चुके हैं, मतलब ये पाँच दिन तो बीत चुके हैं, तो इकतीस माइनस पाँच यानी कि बचा कितना, छब्बीस, ठीक है। अगर छब्बीस है, इसमें सात का भाग देते हैं तो हमारा रिमाइंडर बचता है कितना, पाँच, ठीक है। ये हमारे एक्स्ट्रा डेज या फिर ऑड डे होंगे, ठीक है। आते हैं दोस्तों उसी प्रकार फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ठीक है, इसी प्रकार आगे। तो फरवरी में हमें एक चीज़ देखनी होगी कि हम ये देखेंगे कि ये वर्ष जो दिया है वो कहीं अधिवर्ष तो नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों चूंकि 2003 एक अधिवर्ष अर्थात लीप ईयर नहीं है, अतः जो फरवरी होगी वह अट्ठाईस की होगी, ठीक है। तो अगर अट्ठाईस की फरवरी है उसमें सात का भाग देंगे तो जीरो रिमाइंडर बचता है। उसी प्रकार मार्च, अप्रैल, ठीक है, बाकी महीने। तो दोस्तों हम यहाँ सीधे सीधे लिख लेते हैं, फरवरी में जीरो अड्डे, ठीक है। मार्च आते हैं तो मार्च होता है इकतीस का, उसमें दोबारा हमारे तीन अड्डे होंगे, ठीक है। अप्रैल तीस का होता है तो उसमें दो अड्डे होंगे। मई इकतीस का होता है उसमें तीन अड्डे होंगे। जून तीस का होता है दो अड्डे होंगे। और जुलाई, चूँकि दस जुलाई दिया है, ठीक है, या तो हम दस काउंट कर लें या फिर पूरा जुलाई काउंट करके बीस घटा दें, तो मतलब बीस या इक्कीस जितने का भी महीने का जुलाई होता हो। चूँकि यहाँ दस दिया है तो दस दिन में से हम कितना रिमाइंडर बचता है वो निकाल लेंगे। तो दस बटा सात अगर हम करते हैं तो यहाँ बचता है शेषफल तीन, और इन सभी को अगर हम जोड़ दें तो ये होता है अट्ठारह, और जब हम इस अट्ठारह में सात का भाग दे दें तो ये बचता है क्या, सात दो चौदह यानी कि चार, ठीक है, चार ऑड डे होंगे। तो चूंकि अगर बुधवार था, ठीक है, पाँच जनवरी, पाँच जनवरी को बुधवार था, ठीक है, तो बुधवार था पाँच जनवरी को, तो जब दस जुलाई को कौन सा दिवस होगा, रविवार होगा, ठीक है। I hope दोस्तों आपको ये चीज़ पसंद आई होगी, ठीक है, और ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक और दोस्तों हम उसी प्रकार का क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। सवाल है हमारा, पाँच मई 2014 को रविवार था तो 10 अक्टूबर 2014 को क्या होगा? तो हम दोस्तों सबसे पहले देखते हैं इस पाँच मई में, ठीक है, पाँच दिन तो मई के निकल चुके हैं, तो जितने भी दिन बचते हैं, ठीक है, उसमें हम देख लेंगे कि कितने जो है हमारे अतिरिक्त दिवस बचते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि एक कहीं पे भी सभी पूरे माह का अतिरिक्त दिवस निकाल के रख लेना है, ठीक है। जैसे कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और ये दिसंबर, ठीक है। अब इन सभी में कितने अतिरिक्त दिवस होंगे ये हमें याद रखना है, ठीक है। तो जनवरी में होते हैं तीन, अगर फरवरी अट्ठाईस की है और सामान्य वर्ष है तो उसमें जीरो होंगे, अगर लीप वर्ष है तो उसमें होगा एक, ठीक है। मार्च में होते हैं तीन, अप्रैल में दो, चूँकि अप्रैल तीस का होता है, मई में तीन, जून में दो, जुलाई में तीन, अगस्त में तीन, सितंबर में दो, अक्टूबर में तीन, नवंबर में दो, दिसंबर में तीन। दोस्तों अगर हम जून और जुलाई माह को छोड़ दें तो हमारा, और फरवरी माह को, ठीक है, जून और जुलाई, सॉरी जून के अलावा, ठीक है, जैसे अल्टरनेट चलेगा हमारा, ठीक है, कैसे, जैसे जनवरी में तीन है, ठीक है, तो फरवरी को अगर देखें तो फरवरी में भी हमारा क्या होगा, जीरो या एक दिवस होगा, वो डिपेंड करता है कि यहाँ वर्ष किस प्रकार दिया है, ठीक है। अब मार्च में आते हैं तो तीन होगा, अप्रैल में आए तो दो होगा, फिर मई में तीन, जून में दो, जुलाई और अगस्त में दोनों में सेम होता है तीन तीन, सितंबर से पुनः वही प्रक्रिया, जो जून है वही सितंबर होगा और फिर पुनः अल्टरनेट दिसंबर तक, ठीक है। अब आते हैं हम पाँच मई 2014 को, अगर रविवार था तो दस अक्टूबर 2014 को कौन सा दिवस होगा इस सवाल पे, ठीक है। तो दोस्त हम क्या करेंगे, हम करेंगे सम ऑफ ऑड डेज, ठीक है। ये हमारी सारणी जो कि आपको आने वाले सवालों में काम आएगी, ठीक है। सम ऑफ ऑड डेज, ठीक है। तो चूँकि मई में पाँच दिवस बीत चुके हैं तो हम जितने भी दिवस बचते हैं उसमें से पाँच घटा के साथ का भाग देंगे तो उसमें पुनः हमारा पाँच बचेगा, ठीक है। और चूँकि मई की बात हो रही है तो उसके बाद आता है जून, जून में कितने ऑड डे होते हैं, दो, जुलाई में तीन, अगस्त में तीन, सितंबर में दो, अगर अक्टूबर में हमें दस अक्टूबर की बात हो रही है इसलिए, ठीक है, उसमें जब सात का भाग देंगे तो उसमें भी रिमाइंडर कितना जाएगा, तीन, ठीक है, बटे सात, ठीक है। अर्थात जब हम सबको जोड़ेंगे तो हमारा होता है अठारह और अठारह में सात का भाग देंगे तो हमारा रिमाइंडर बचता है चार। और जब हम रविवार में, चूँकि पाँच मई को हमारा रविवार था, उस रविवार में चार जोड़ेंगे तो हमारा हो जाएगा कौन सा दिवस, गुरुवार, ठीक है। अर्थात अगर पाँच मई 2014 को रविवार था तो दस अक्टूबर 2014 को कौन सा दिवस होगा, गुरुवार होगा, ठीक है। अब दोस्तों अगले सवाल में आते हैं। अगला सवाल क्या है, एक जनवरी 2001 को बुधवार अर्थात वेंसडे था तो 1 जनवरी 2002 को क्या होगा? तो दोस्तों इस प्रकार के सवाल जिनमें कि डेट भी सेम हो, मंथ भी सेम हो, सिर्फ वर्ष अलग अलग हो, उसमें हम देखेंगे कि ये वाला जो वर्ष है, अर्थात हम उसमें देखेंगे कि बीच में फरवरी माह तो नहीं निकला है, ठीक है। सीधी बात, अगर यहाँ कहता कि एक मार्च से यहाँ के एक मार्च तक और बीच में अधिवर्ष नहीं होता, फरवरी उनतीस की नहीं होती, तो हमारा जो है ऑड डे कितना होता, एक होता, ठीक है। और अगर ऑड डे एक है तो हम बुधवार में एक जोड़ देंगे। दोस्तों अगर एक जनवरी 2001 को बुधवार था तो अतिरिक्त दिवस हमारा क्या है, एक है, तो हमारा जो अगला एक जनवरी 2002 होगा वो क्या होगा, गुरुवार होगा, ठीक है। यहाँ से एक चीज़ और निकलती है कि अगर सामान्य वर्ष है, ठीक है, तो प्रारंभ का दिन जो भी रहेगा, ठीक है, तो उस वर्ष का अंतिम का दिन भी वही रहेगा, ठीक है। और अगर वहाँ अधिवर्ष है, ठीक है, तो जैसे कि अगर यहाँ पे होता, हम एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, अधिवर्ष वाली बात को समझने के लिए, ठीक है। हमारा क्वेश्चन है कि दो फरवरी 2008 को संडे था, तो दो फरवरी 2009 को कौन सा दिवस होगा, ठीक है। तो चूंकि दोस्तों फरवरी की बात हो रही है और ये लीप ईयर है, तो फरवरी यहाँ उनतीस की होगी, अर्थात उस पूरे वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होंगे, ये लीप वर्ष होगा। और अगर तीन सौ छियासठ दिन है तो एक्स्ट्रा डेज कितने होंगे, दो होंगे, तो संडे प्लस दो यानी कि ट्यूसडे जो होगा दो फरवरी 2009 को होगा, ठीक है। अब दोस्तों अगर मान लें कि यहाँ एक जनवरी 2008 लिखा होता और यहाँ एक फरवरी 2009 लिखा होता तब भी, ठीक है, अगर हमसे पूछा जाता कि भाई इकतीस दिसंबर कितनी तारीख का होता, इकतीस दिसंबर 2008 किस दिन को होता, तब हम वहाँ क्या करते दोस्त, संडे प्लस वन अर्थात मंडे, ठीक है। अगर यहाँ लीप ईयर है तो इसके प्लस एक हो जाएगा, और अगर सामान्य वर्ष है तो जो इकतीस दिसंबर है वो सेम डे ही होगा, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अभी तक फ्रेंड्स हमने देखा था सेम ईयर, ठीक है, अब थोड़ा डिफरेंट ईयर देख लेते हैं। तो जैसा कि क्वेश्चन है ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 2002 को मंडे है, तो ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 2015 को कौन सा दिवस होगा, ठीक है। तो दोस्तों इन दोनों के बीच में अंतर कितने का है, तेरह वर्ष का, ठीक है। तो हम यहाँ देखेंगे कितने नॉर्मल ईयर होंगे और कितने लीप ईयर होंगे, ठीक है। तो इसमें सात का भाग देंगे तो कितना मतलब आपका चार का भाग देंगे इसमें, ठीक है, तो कितने बार जाएगा, तीन बार, ठीक है, चार तिया बारह, अर्थात तीन बार तो तीन लीप ईयर होंगे, और तीन लीप ईयर तो यहाँ पे छः ऑड डे, और तीन लीप ईयर हैं तो दस नॉर्मल ईयर होंगे, तो दस नॉर्मल ईयर के दस दिन, अर्थात ये सोलह दिवस हो गए, और सोलह दिवस में जब हम सात का भाग देंगे तो यह जाएगा हमारा दो अतिरिक्त, ठीक है, दिवस बचेंगे इन तेरह वर्षों में। और चूंकि पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार दो को मंडे है तो उसमें दो और जोड़ देंगे, तो मंडे ट्यूसडे वेंसडे जो होगा वेंसडे जो होगा तो पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह को होगा, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों एक दूसरे तरीके के सवालों पे, ठीक है, जिसको हम कहेंगे रिपीटिंग ईयर, अर्थात उस वर्ष के समान और कौन सा वर्ष होगा, ठीक है। तो उसका हम दो तरीका देखेंगे, एक तो ट्रिक और दूसरा ट्रेडिशनल तरीका, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हमसे अगर पूछा जाए कि 2001, ठीक है, वर्ष 2001 के समान कौन सा वर्ष होगा, ठीक है, तो हम यहाँ क्या करेंगे, सभी 2001 सभी वर्षों को इस प्रकार लिख लेंगे, 2002, 3, 4, 5, 6, 7, इस प्रकार से आगे, ठीक है। अब ये हो गया ईयर, अब हो गया यहाँ पे ऑड डे या फिर एक्स्ट्रा डे, ठीक है। ऑड डे कितने होंगे, 2001 सामान्य वर्ष है, एक ऑड डे होगा, 2002 ये भी सामान्य वर्ष है, एक ऑड डे होगा, तीन ये भी सामान्य वर्ष है, एक ऑड डे होगा, चार इसमें दो ऑड डे होंगे, चूँकि 2004 एक लीप वर्ष होगा, ठीक है, तो इसमें दो ऑड डे होंगे। 2006 एक सामान्य वर्ष है, 2005 सामान्य वर्ष है, एक ऑड डे, ठीक है। तो ये अभी हम यहाँ जोड़ लेते हैं, चार का अगर सात का भाग चला जाए, ठीक है, और नंबर ऑफ एक्स्ट्रा डेज या ऑड डेज जीरो हो जाए तो हमारा रिपीटिंग ईयर आ जाएगा, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः एक, अर्थात अब यहाँ कितना हो चुका है, अब हो चुका है यहाँ तक सात, ठीक है। तो सेवन डिवाइडेड बाई सेवन यानी कि रिमाइंडर जीरो, अर्थात 2001 के समान जो वर्ष होगा वो कौन सा होगा, 2006 होगा, ठीक है। अब दोस्तों इसके ट्रिक पे आते हैं। ट्रिक क्या है, इसमें कुछ ट्रिक नहीं है, ये चीज़ आपको खुद याद रखनी होगी, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या है। अगर दोस्तों आपको लीप ईयर दिया हो, ठीक है, लीप ईयर के समान वर्ष पूछ रहा हो, ठीक है, ये हमारी ट्रिक है, ठीक है। लीप ईयर है, लीप ईयर के समान वर्ष पूछ रहा है, तो हम क्या करेंगे, प्लस अट्ठाईस कर देंगे। जैसे कि हमसे कहे कि 2004 के समान वर्ष क्या होगा, तो हम उसमें 28 जोड़ देंगे और सीधे सीधे हमारा आंसर आ जाएगा क्या, 2032, ठीक। उसी प्रकार अगर हमसे कहे कि भाई 2016 के समान वर्ष क्या होगा, तो हम उसमें 28 जोड़ देंगे, अर्थात 2044 जो होगा वो 16 के समान वर्ष होगा, ठीक है। अब आते हैं, ये तो पहला तरीका हो गया लीप ईयर। उसके अलावा दूसरा है, अगर लीप ईयर माइनस वन दिया हो तब क्या करेंगे, तो उस कंडीशन में हम 11 जोड़ देंगे, ठीक है। लीप ईयर माइनस वन अर्थात कैसा कि जैसे कि अगर 2016 लीप ईयर है, ठीक है, तो 2015 क्या होगा, लीप ईयर माइनस वन होगा, लीप ईयर से एक कम होगा ना, तो उस कंडीशन में हम ग्यारह जोड़ देंगे, तो 2015 का जो समान वर्ष जो होगा 2015 के जैसे वो क्या होगा, 2015 धन ग्यारह अर्थात 2026, ठीक है। उसी प्रकार 2011 लीप ईयर माइनस वन है, या फिर लीप ईयर प्लस थ्री भी सोच सकते हैं आप उसको, ठीक है। तो लीप ईयर माइनस वन है तो प्लस इलेवन जोड़ देंगे तो वो हो जाएगा हमारा 2011 धन ग्यारह अर्थात 2022, ठीक है, 2022 हो जाएगा। अब नेक्स्ट बात क्या है कि अगर लीप ईयर प्लस माइनस टू हो, प्लस माइनस टू मतलब या तो दो ज़्यादा हो लीप ईयर से या दो कम हो, बात वही है, ठीक है, एक ही बात बराबर है। तो उस कंडीशन में भी हम क्या जोड़ेंगे, ग्यारह, ठीक। अर्थात जैसे कि वर्ष 2010 की बात हो, 2010 क्या होगा, 2008 धन दो या फिर 2012 माइनस दो 2010 होता है। तो 2010 में के समान ईयर कौन सा होगा हमसे ये पूछ रहा है, तो हम उसमें ग्यारह जोड़ देंगे तो वो हो जाएगा हमारा क्या, 2021, ठीक है। अब दोस्तों हमसे बोले कि लीप ईयर माइनस थ्री हो, तब क्या करेंगे, या फिर इसी को हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं लीप ईयर प्लस वन हो, ठीक है, दोनों कंडीशन में एक ही बात है। तब क्या होगा, तो तब हम करेंगे प्लस छः। जैसे कि ये क्वेश्चन था दोस्त, इस क्वेश्चन में क्या था कि 2001 था, 2001 वर्ष 2000 जो है लीप ईयर है, लीप ईयर का अगला वर्ष है या फिर 2004 के तीन वर्ष पहले का वर्ष, मतलब 2004 माइनस तीन है, ठीक है। तो इस कंडीशन में हम अगर इसमें छः जोड़ देते, ठीक है, तो 2001 में अगर छः जोड़ देते तो हमारा 2007 क्या होता, इसका जो समान वर्ष होता, ठीक है, इसके रिपीटिंग ईयर होता है इसका 2001 का, ठीक है। जब हमारा रिमाइंडर अब इस तरीके में, अगर इस तरीके से हम करें और जब हमारा रिमाइंडर जिस वर्ष में भी, जैसे छः में जीरो आया था तो इसका अगला वर्ष जो होगा वो रिपीटिंग ईयर होगा, ठीक है, 2007, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अब दोस्तों हम एक दूसरे तरीके के क्वेश्चन में आएंगे, ठीक है। इसमें फ्रेंड्स अभी दो चीज़ और रह गई हैं। एक चीज़ है हमारा नॉर्मल सेंचुरी ईयर, ठीक है, अगर नॉर्मल सेंचुरी ईयर दिया हो तो हम क्या करेंगे उस कंडीशन में प्लस छः जोड़ देंगे। अगर हमें नॉर्मल सेंचुरी ईयर दिया है जिसमें कि 400 का भाग ना जाए तो उसमें हम छः जोड़ देंगे, ठीक है। और अगर लीप सेंचुरी ईयर दिया है, ठीक है, जैसे कि नॉर्मल सेंचुरी ईयर क्या, नॉर्मल सेंचुरी ईयर क्या होता है, जैसे उन्नीस सौ, उन्नीस सौ में चार सौ का भाग नहीं जाता, अर्थात ये नॉर्मल सेंचुरी ईयर है, इसमें छः जोड़ देंगे तो उन्नीस सौ छः जो होगा उसका रिपीटिंग ईयर होगा, ठीक है। उसी प्रकार leap year, leap century year, leap century year और लीप ईयर दोनों एक ही तरह होते हैं, ठीक है। जैसे वर्ष दो हज़ार है तो दो हज़ार जो होगा लीप ईयर भी होगा और लीप सेंचुरी ईयर भी होगा, ठीक है। तो 2000 में हम 28 जोड़ देंगे तो 2028 वर्ष 2000 का रिपीटिंग ईयर होगा, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन पे, और ये हमारे कैलेंडर टॉपिक के आखिरी क्वेश्चन होंगे, ठीक है, आखिरी टाइप होगा ये हमारे कैलेंडर का, ठीक है। तो दोस्तों हमारे इसका अंतिम टॉपिक है, ठीक है, कि जैसे कि हमें कोई डेट दी हुई है, स्पेसिफिक डेट, ठीक है, कि इस डेट को कौन सा दिवस होगा, जैसे सत्ताईस फरवरी दो हज़ार आठ को कौन सा दिवस होगा। तो इस टाइप के जब क्वेश्चन हमें दिए हों तो उसके लिए हम कुछ कोडिंग होती हैं उनको याद रखेंगे, क्योंकि नॉर्मल तरीके से हम इसे लेके नहीं आ सकते हैं, ठीक है, मतलब इस डेट को पता करने में बहुत समय लग जाएगा, तो हम इसके लिए कुछ एक फॉर्मूला होता है उसे याद रखेंगे, कुछ कोडिंग्स होती हैं उनको याद रखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्त। सबसे पहले मंथ की कोडिंग देखते हैं, मंथ की, मंथ की, डे की और ईयर की, ठीक है, कोडिंग देखेंगे। तो सबसे पहले मंथ की है, तो मंथ है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जुलाई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ठीक है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ओके। अब इसकी कोडिंग क्या होती है, तो इसकी कोडिंग होती है नॉर्मल ईयर के लिए one four four zero two five zero, ठीक है, three six one four six, ठीक है, ये हमारी कोडिंग होती है, ओके, ठीक है। इसे हम दूसरे शब्दों में लिख सकते हैं, बारह का वर्ग शून्य, पाँच का वर्ग शून्य, छः का वर्ग और एक चार और चार और दो छः, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब दोस्तों लीप ईयर अगर हो तो यहाँ पे कोडिंग में कुछ चेंज नहीं होता है, पूरी कोडिंग यही रहती है, केवल और केवल चेंज होता है यहाँ पे जीरो थ्री फोर, ठीक है। ये काय की हो गई, लीप ईयर की हो गई, और ये काय की कोडिंग हो गई, नॉर्मल ईयर की हो गई, ठीक है। अब दोस्तों हम देख लेते हैं डे की कोडिंग, ठीक है, day Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, okay. तो दोस्तों इसको शुरू करेंगे हम वन से, ठीक है, one two three four five six और अगेन सेवन की जगह जीरो, क्योंकि हफ्ते में सात दिन होते हैं, ओके। अब दोस्तों सेंचुरी के लिए हमारा कोड क्या होता है, अगर हमें कहीं सेंचुरी दिया हो कोड तो sixteen hundred, seventeen hundred, eighteen hundred, nineteen hundred और फिर पुनः रिपीट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए होता है छः चार दो जीरो घटते क्रम में, ओके। अब दोस्तों अगर हम इसे दूसरे तरीके से भी लिखें, ठीक है, कि इसे हम मान लो जीरो से स्टार्ट करें तो जीरो, ठीक है, सौ, दो सौ, तीन सौ और पुनः चार सौ में फिर से जीरो, ठीक है, जीरो दो चार छः। इसे हम जैसे कि ये हम यहाँ से सौ ले लें, ठीक है, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, इस प्रकार से, ठीक है। जहाँ जहाँ पे लीप सेंचुरी ईयर आएगा वहाँ छः सौ होगा और उसके घटते क्रम में बाकी जगह होगा, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, इन डेज को निकालने का फॉर्मूला, जिसके लिए हमने ऊपर इतना कुछ किया है, तो इसका फॉर्मूला होता है date plus last two digit of year plus number of leap year plus century code plus month code divided by seven, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है date plus last date of two, two last two digit of year, number of leap year, century code, month code, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन पे। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है हमारा सत्ताईस फरवरी दो हज़ार जो आठ है, ठीक है, उसके दिन कौन सा दिन होगा, ठीक है। तो हमने फॉर्मूला देखा था हमारा, ठीक है, उस फॉर्मूले में पुट करेंगे। फॉर्मूला क्या था हमारा, फॉर्मूला था डेट, डेट क्या है हमारी ट्वेंटी सेवन, ठीक है, last T two digit of year अर्थात zero eight, okay, plus number of leap year, ठीक है, इसमें लीप ईयर कितने होंगे, चूँकि दोस्तों आठ है तो दो हज़ार के बाद इसमें कितने लीप ईयर हो गए, ठीक है, चार से भाग दे देंगे तो लीप ईयर, ठीक है, प्लस सेंचुरी कोड, तो दोस्तों सेंचुरी क्या है इसकी दो हज़ार है, और दो हज़ार अगर है तो सेंचुरी कोड क्या होगा, जीरो, माफ़ कीजिए दो हज़ार जो है एक सेंचुरी ईयर लीप सेंचुरी ईयर है, इसलिए सेंचुरी कोड जो होगा वो छः होगा, ठीक है। और मंथ कोड क्या होगा, मंथ कोड यहाँ फरवरी है और ये चूँकि लीप ईयर भी है तो फरवरी के लिए हमने देखा था कि जो हमारा कोड होता है वो होता है लीप ईयर के लिए थ्री, ठीक है, अपॉन सेवन, ओके। दोस्तों हम इसको जोड़ देंगे ऊपर तो ये हो जाएगा हमारा सत्ताईस और तीन तीस और दस चालीस और छः छियालीस, छियालीस बटे सात तो सात छः बयालीस और यहाँ छियालीस है तो बचा कितना, चार, ठीक है। चार हमारा दिवस में किस दिवस का कोड होता है, तो दोस्तों चार जो होता है वो हमारा बुधवार का कोड होता है, ठीक है। अर्थात सत्ताईस फरवरी दो हज़ार को, दो हज़ार आठ को बुधवार रहा होगा। अगला सवाल है पाँच जनवरी दो हज़ार सोलह को कौन सा दिवस था, तो सबसे पहले दिनांक पाँच जनवरी, अंतिम दो अक्षर इस वर्ष के सोलह, ठीक है। नंबर ऑफ लीप ईयर चार चौका सोलह चार, ठीक है। सेंचुरी कोड छः, चूँकि ये लीप सेंचुरी ईयर होगा, और मंथ कोड तो जनवरी है, तो जनवरी का मंथ कोड क्या था यहाँ पे, जीरो, ठीक है। क्या मंथ कोड था, जीरो, ओके। और डिवाइडेड बाई सेवन, सोलह चार बीस और छः और पाँच ग्यारह, ठीक है, तो थर्टी वन, सच्चों के अट्ठाईस बचा तीन, तो तीन जो था हमारा वो था किस दिवस के लिए, यह था दोस्तों हमारे मंगलवार के लिए, ठीक है, ट्यूसडे होगा। अगला है जनवरी 2017 में कितने संडे होंगे, ठीक है, ये सवाल है, इसको भी देख लेते हैं। तो हम एक जनवरी का मान के चलते हैं, ठीक है, एक जनवरी से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले उसी में पुट करेंगे जीरो एक, ठीक है, अंतिम दो अक्षर वर्ष के यानी कि सत्रह धन, लीप ईयर कितने होंगे इसमें, चार होंगे, चार चौका सोलह होता है क्योंकि, ठीक है। और सेंचुरी कोड क्या होगा, छः होगा, ठीक है दोस्त। और मंथ कोड क्या होगा, चूंकि ये नॉर्मल ईयर है इसलिए जनवरी का मंथ कोड क्या होता है, हमने देखा था वन, ठीक है, डिवाइडेड बाई सेवन, और जब हम इस सबको जोड़ देंगे तो यह आ जाएगा हमारा ट्वेंटी नाइन बाई सेवन, और जब हम इसका रिमाइंडर फाइंड आउट करेंगे तो ये हो जाएगा वन, और वन क्या होता है, हमारा संडे का कोड था वन, यानी कि पहला दिवस संडे है, ठीक है। तो जब पहला दिवस जनवरी का संडे है तो अगला संडे कब आएगा, सात दिन बाद आठ तारीख को। अगला संडे कब आएगा, सात दिन बाद अर्थात पंद्रह तारीख को। अगला संडे कब आएगा, सात दिन बाद बाईस तारीख को। और अगला संडे कब आएगा, उसके भी सात दिन बाद अर्थात उनतीस तारीख को, ठीक है। अर्थात एक दो तीन चार पाँच, जनवरी दो हज़ार सत्रह में पाँच संडे थे, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा पूरा वीडियो कैलेंडर पे बेस्ड, ओके। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much दोस्तों, have a nice day.